Hey guys, welcome back to my YouTube channel. This is Ankush Sharma and you are watching my another new video. आज के वीडियो में मैं आप लोगों के लिए ऐसी इन्फॉर्मेशन लाया हूँ कि जो भी भाई मेरे स्विफ्ट ले रहे हैं, अभी बुक कर दी है तो थोड़ा सा वेट कर लें प्लीज़। ये वीडियो पूरी देख लेना, कहीं आपको बाद में रिग्रेट ना हो, ठीक है। तो अभी कुछ ही महीने पहले new swift मार्केट में आई है, काफ़ी अच्छे लुक्स हैं और इंजन इसका थ्री सिलेंडर कर दिया है। चलो वो तो आपकी प्रेफरेंस है, अगर आपको पसंद है तो आप ले सकते हैं। बट जैसे पहले स्विफ्ट जो मॉडल था, इससे जो प्रीवियस जनरेशन थी उसमें सीएनजी में वेरिएंट मारुति ने कुछ ही टाइम पहले लॉन्च किया था। बट उसका ना सबसे बड़ा ड्रॉबैक था कि ना उसमें सीएनजी का जो फिर वो फिलिंग वॉल्व था वो एक्सटर्नल था और उसको अगर कोई भी निकाल दे तो गाड़ी बंद हो जाती थी। अब इसी के बारे में मैं आज आपके लिए अपडेट लाया हूँ कि जो new swift आई है वो भी मार्केट में बहुत ही जल्द सीएनजी में आने वाली है। और अगर आप लोग ये सोच रहे हैं कि अभी हम पेट्रोल वाला वेरिएंट ख़रीद लें और उसमें आफ्टर मार्केट सीएनजी लगवा लें, तो प्लीज़ थोड़ा सा वेट कर लें। मेरे हिसाब से हार्डली से हार्डली टू टू थ्री मंथ्स में कार लॉन्च हो जाएगी ऑफिशियली। क्योंकि मैंने मैं मारुति के रोहतक प्लांट में गया था, जो कि आर एन डी प्लांट है, वहाँ पे मैंने इसकी टेस्टिंग होते हुए देखी है। वहाँ पे क्या होता है कि जैसे जो आपके कैमराज हैं, फ़ोन के कैमरा पे स्टिकर वगैरह लगा देते हैं, तो इससे आप फ़ोटोज़ वगैरह तो नहीं ला सकते। बट अगर आपको ये लग रहा है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ तो आप ना मेरी वीडियो सेव कर लो और आपको जो भी मतलब दो तीन महीने में जब भी swift launch होती है, अगर मेरी इन्फॉर्मेशन आपको गलत लगे तो आप जो भी आप कमेंट करना चाहें मेरी वीडियो पे आप कर सकते हैं। सबसे पहले तो मैं बात करूं अगर सीएनजी सिलेंडर की, तो नॉर्मल उसमें सीएनजी सिलेंडर लगा मेरे को, ज़्यादा बड़ा सीएनजी सिलेंडर नहीं था, अराउंड वही बारह के जी का जो नॉर्मल कार्स में आता है मारुति की। कोई ट्विन सिलेंडर वाला सेटअप नहीं है जैसा टाटा आजकल दे रहा है, सिंगल सिलेंडर आपको मिलेगा। दूसरी सबसे मेजर अपडेट आपको जो जैसे जो फिलिंग वॉल्व था, जो पेट्रोल की, मतलब पेट्रोल अगर आपको फिल कराना है तो वो लेफ़्ट साइड में होता है स्विफ्ट में, प्रीवियस जनरेशन में भी, और सीएनजी के लिए राइट साइड में एक कैप दिया गया था, जिससे अगर कैप रिमूव कर दे तो गाड़ी बंद हो जाती थी। अब उस चीज़ का सोल्यूशन कर दिया है मारुति ने, जो वहाँ पे गाड़ियाँ टेस्ट हो रही हैं, मतलब जो सीएनजी वाला वेरिएंट टेस्ट हो रहा है बेसिकली। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ टॉप मॉडल में सीएनजी आएगी, क्योंकि वो मॉडल vxi था मेरे हिसाब से, क्योंकि उसमें अलॉय व्हील्स वगैरह नहीं थे और व्हील कैप थी नॉर्मल, तो नाइन्टी फाइव परसेंट वो vxi variant ही होगा। और उसमें मेजर अपडेट ये दी है कि उसमें ना एक लॉकिंग के लिए वो दे दिया है मैकेनिज़्म, जिससे मतलब आप एक्सटर्नल जैसे सीएनजी अगर फिल कराते हैं, लेकिन अब ये देखने वाली बात होगी कि वो बटन से भी खुल जाएगा या सिर्फ लॉक से। जैसे थार में आता था ना कि अगर आपको मतलब गाड़ी में डीजल फ्यूल कराना है तो आपको उतरना पड़ता था और चाबी से अनलॉक करना पड़ता था फ्यूल कैप को। वैसा ही कुछ सेटअप ब्लैक कलर का एक छोटा सा round around two to three inches का वो होगा और राइट साइड में ही वहीं पे उसकी प्लेसमेंट है जहाँ पे प्रीवियस जनरेशन में प्लेसमेंट आती थी। और लॉकिंग एक मैकेनिज्म दिया हुआ है, आप वहीं से उसको मतलब सीएनजी उसमें फिल कराएंगे। और गाड़ी की टेस्टिंग अच्छे से चल रही है उसमें आर एन डी प्लांट में, मतलब hopefully three to four months में, मैक्सिमम सिक्स मंथ्स आप लेके चलो, कार मार्केट में आ जाएगी सीएनजी में। अब आप ये मान के चलो अगर आपने बुक कर दी है या आप पेट्रोल वेरिएंट ले रहे हैं, आप सोच रहे हैं मैं आफ्टर मार्केट सीएनजी चला जाऊं, तो ये आप एक बार रीथिंक कर सकते हैं अपने डिसीजन पे, क्योंकि जो कंपनी फिटेड सीएनजी का मज़ा है वो अलग ही बात है। और उस पर भी अगर मारुति की फैक्ट्री फिटेड सीएनजी हो तो वो आपको माइलेज भी ज़्यादा देती है, परफॉर्मेंस भी अच्छी देती है और रिलायबल भी होती है। अगर आप मान के चले अगर आप आफ्टर मार्केट डलवा लेते हैं सीएनजी तो एक तो आपकी सबसे पहले वारंटी वॉइड हो जाएगी, और इन केस अगर आपकी वारंटी वॉइड हो जाती है तो फिर आप कंपनी से किसी भी पार्ट पे, मान लो आपने सीएनजी बाहर से लगवा ली और आपके सस्पेंशन में कुछ इशू आ गया या आपके इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स में कुछ इशू आ गया और आप चाहें कि मैं वारंटी क्लेम कर लूँ उस पार्ट की, पर्टिकुलर पार्ट की, तो कंपनी वाले आपको सीधा डिनाई कर देंगे कि आपने इसमें बाहर से सीएनजी लगवाई है तो आपकी वारंटी वॉइड होगी, क्योंकि सीएनजी बिना वायर कटिंग के नहीं लगती है। जहाँ पे इंजेक्टर लगते हैं सीएनजी के, वहाँ पे वायर कटिंग होती है। तीन, जैसे अगर इसमें तीन सिलेंडर इंजन है तो तीन सिलेंडर के वहाँ, जहाँ पे वो सिलेंडर के इंजेक्टर लगेंगे वहाँ पे केबल ज़रूर कटेगी। तो उससे अच्छा है आप थोड़ा सा वेट कर लें। और जैसे अगर आप बाहर से मतलब सीएनजी वगैरह अगर लगवाते भी हैं तो वो अराउंड आपको आज के टाइम पे पचास से साठ हज़ार की तो पड़ेगी। और फिर आपको उसको आरसी एंडोर्स कराना पड़ेगा, उसमें भी आपका कुछ ना कुछ पाँच एक हज़ार रुपये खर्चा आएगा। आप मान के चलो आप साठ पैंसठ हज़ार रुपये किसी आफ्टर मार्केट ब्रांड पे लगा रहे हो जिसकी रिलायबिलिटी हो सक मतलब ऐसा नहीं है, मेन जो ये बात होती है ना किट आप कितनी अच्छी ले लें, सब ये डिपेंड करता है आप लगाते किस, लगा किस डीलर से रहे हैं, और अगर वो अच्छे से लगा पाता है तो उसमें कोई बुराई भी नहीं है। बट मारुति की जो सीएनजी है, मतलब एस सी एन जी करके जो ये अपने वेरिएंट्स को बोलते हैं, वो काफ़ी रिलायबल और टेस्टेड है। ये आपसे एक लाख रुपए तो ज़्यादा लेते हैं कार की जो नॉर्मल कॉस्ट होती है उससे, बट आपको फैक्ट्री फिटेड का जो मज़ा देते हैं वो रिलायबल है। मैं खुद मारुति की ही वैगनार यूज़ कर रहा हूँ V X I C N G में, और एक हमारे पास घर में कार है इको, वो हमने उसमें बाहर से किट लगाई हुई है। तो मैं दोनों का डिफरेंस बता के या जो दोनों का एक्सपीरियंस है उसको समझ के आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ।
क्योंकि जो बाहर की किट होती है ना, एक तो नंबर वन वो इतनी ज़्यादा ना रिलायबल नहीं होती है, उसको आपको मेंटेन एज ए मेंटेनेंस के लिए आपको दो तीन साल में या इवन कभी कभी तो ऐसा होता है जब प्रॉब्लम आ जाती है तो तीन चार महीने में भी आपको उसको लेके जाना पड़ता है। बट जो फैक्ट्री फिटेड सीएनजी है उसमें एज सच कोई इशू नहीं आता, कोई उसकी पर्टिकुलर आपको मेंटेनेंस नहीं करानी पड़ती कि आपको हाँ सीएनजी के लिए कुछ एडिशनल कराना पड़ता है। और दूसरा जो मेजर पॉइंट ये है कि जब कंपनी सीएनजी गाड़ी आपको देती है फैक्ट्री फिटेड सीएनजी के साथ, तो उसमें ना उसके इंजन में, उसके सस्पेंशन में, उसके और भी पार्ट्स में ना उस हिसाब के चेंजेस होते हैं। जैसे कि आप मान के चलें जो उसका हेड है, उसके हेड में उस टाइप के चेंजेस होंगे। जो सीएनजी का हेड होगा वो थोड़ा हैवी होगा, वो थोड़ा कॉस्टली भी होता है। अब लेकिन अगर आप आफ्टर मार्केट लगवाएंगे तो ये सब चीज़ें आपको नहीं मिलेंगी, आपको बस बेसिक सीएनजी किट का आपको प्राइस देना होगा। तो ये सब चीज़ें ना आप मन में रख के चलें। और सबसे अच्छा मेरे को ये पॉइंट लगा ये अपडेट बताने का। मैं इतनी लंबी वीडियो नहीं बता बनाता वैसे जनरली, लेकिन मेरे को ना आप लोगों के साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी। एक आपको ना वो लॉकिंग मैकेनिज्म दे दिया है, तो उससे ना ये नहीं होगा कि अगर आप ट्रैफिक में चल रहे हैं और ट्रैफिक में किसी ने आपका सीएनजी का जो कैप है वो रिमूव कर दिया और उस वजह से आपकी गाड़ी बंद हो गई। इसके बिल्कुल राइट साइड में, राइट साइड वाला जो टायर है उसके ऊपर ही आपको वो सीएनजी का फिलिंग वॉल मिलेगा और मार्केट में आ जाएगी जल्दी। अभी जो टेस्टिंग भी हो रही है ना उसकी सीएनजी वाली गाड़ी की, उसके स्टिकर, वो स्टिकर वही डायगोनल वाला स्टिकर आगे पीछे लगा हुआ है सीएनजी का प्लांट के अंदर भी मारुति के, लेकिन उस पर भी ना ब्लैक कलर का स्टिकर लगाया हुआ है ताकि पब्लिक को पता ना चले। बट मैंने ना एक उसकी कार की जिसकी टेस्टिंग चल रही थी उसका ना बूट ओपन किया था उन्होंने, तो मैंने उसमें सीएनजी का सिलेंडर देख लिया था। तो इसलिए मैं आपके लिए ये इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ या इन्फॉर्मेटिव ये वीडियो आप लोगों के लिए बना रहा हूँ। ऐसी वीडियो आप लोग मेरे चैनल पर देख सकते हैं मारुति से रिलेटेड। और अभी ना मार्केट में मारुति की ईवीज़ भी आने वाली हैं। मारुति की कम से कम दस गाड़ियों पे टेस्टिंग चल रही है वहाँ पे आर एन डी प्लांट में। तो अगर आप मतलब कोई भी गाड़ी लेने की सोच रहे हैं तो मारुति आपके लिए और और नए ऑप्शंस लाने वाला है फ्यूचर में। तो ये थी आज की वीडियो। कमेंट कर कर ज़रूर बताना आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, इन्फॉर्मेशन आपके काम की थी या नहीं, और नई स्विफ्ट आपको कैसी लगती है आप वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। या अगर आपने बुक की हुई है तो वो आप कमेंट में बताएं कि मैंने ये वाला वेरिएंट बुक किया है। और मेरी मेरा मानना है तो आप थोड़ा सा रुक जाएं। ये थी आज की वीडियो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल सब्सक्राइब करना और वीडियो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।